Hello everyone and welcome to my new vlog. So आज है डे फोर बट इस वीडियो में आपको डे फोर और फाइव दोनों कवर किया है मैंने, क्योंकि डे फोर उतना कुछ था नहीं लाइक नॉर्मली हमने फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक किए और प्रॉपर्टी इंजॉय किया था तो वो सब ऑलरेडी पीछे वीडियो में मैंने कवर कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख लेना। बट इसलिए मैंने डे फोर और डे फाइव को ऐड कर लिया है और मॉर्निंग का व्यू है हमारे होटल से और बहुत ही प्यारा व्यू था। बट सुबह सुबह ही इतनी गर्मी हो रखी थी, इतनी गर्मी हो रखी थी। मॉर्निंग के सेवन एट ओ क्लॉक हम जा रहे थे अपना ब्रेकफास्ट लेने के लिए, बट गर्मी, उफ, कोई नहीं। बट हमें तो भूख लग गई थी तो हम बस जा रहे हैं। हम अम्ब्रेला लाना भी भूल गए थे उस दिन तो। बट व्यू वर्थ था मतलब बहुत सही व्यू था। बट हम पहुंच गए फिर ब्रेकफास्ट करने के लिए। हमने इंडियन फ़ूड ही ऑर्डर किया था। तो हमने अपना ब्रेकफास्ट लिया। ब्रेकफास्ट बहुत टेस्टी था, बट ये वॉफल्स अच्छा नहीं था बिल्कुल भी। बट हमने अपना नाश्ता लिया अच्छे से और हम निकल गए अपना वाटर एक्टिविटी के लिए। वहाँ पे वाटर पार्क है काइंड ऑफ, तो उसका आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है उसका एक्सेस, तो आप जा सकते हैं। तो हम पहुँच गए मॉर्निंग मॉर्निंग में अपना वाटर एक्टिविटी करने के लिए। और ये पूरा सेटअप, पूरा ना वाटर पार्क मतलब काइंड ऑफ बोल सकते हैं, वो थोड़ा सा ये होता है, रिस्क होता है करने के लिए, क्योंकि डेप्थ है तो आप गिरने पे अगर स्विमिंग नहीं आ रहा है अच्छे से तो थोड़ा डर है, क्योंकि कोई सेव करने के लिए मतलब तुरंत आएगा नहीं आएगा, तो वो रिस्क है थोड़ा सा। तो हम आगे जा नहीं रहे थे, थोड़ा बहुत वाटर एक्टिविटी किया था, तब हमारे पास फ़ोन नहीं था तो हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए। बाकी ये इक्विपमेंट वगैरह हम ले लिए थे ताकि हम स्नोकलिंग वगैरह कर सके, तो ये मास्क वगैरह उन्होंने दे दिया था हमें स्नोकलिंग वगैरह करने के लिए। विवेक स्नोकलिंग कर रहे थे तो वो नीचे फ़िश वगैरह देख रहे थे, और मैं जब स्नोकलिंग कर रही थी तो मैं नीचे से स्टोन्स लेके आ रही थी। एंड विवेक वाज लाइक कि सीरियसली स्नोकलिंग इसके लिए नहीं होता है। एंड I was like कि ठीक है, मुझे यहाँ से स्टोन्स लेके जाने हैं तो मैं तो इसके लिए कर रही हूँ स्नोकलिंग। तो मैं बस वो स्टोन्स वगैरह चुन रही थी वहाँ से, और ये इतने सारे स्टोन्स मैंने निकाले थे वहाँ से, और मैं लेके भी आई हूँ इसको अपने साथ बैंगलोर। <laughs> बहुत ही क्यूट है ये। एंड then फिर हम अपना पूरा फ्रेश वगैरह हो गए और मैंने वेयर किया था ये ड्रेस लंच के लिए। और फिर हमने साइकिल भी रेंट की थी, तो देखो हम लोग फ़ोटो शूट वगैरह यहाँ पे कर रहे हैं, फुल सेटअप वगैरह लगा लिया था, स्टैंड एंड ऑल। तो ऐसे ही बहुत लोगों ने मुझसे पूछा कि आप लोग कैसे कपल फ़ोटोज़ वीडियोस लिया है आपने, तो ऐसे स्टैंड लेके गए थे हम फ़ोटोज़ वीडियोस के लिए। तो फिर बस चिल किया, कुछ नहीं करना था, फ़ोटोज़ लिया और चिल किया। और ये हमारे होटल के बाहर का व्यू है, बहुत ही शांति मिलती है यहाँ पे। अगर आप बैठ रहे हो ना मतलब इवनिंग के टाइम पे यहाँ पे बैठ जाती थी ना तो ऐसा लगता था बस कहीं नहीं जाना है, इधर ही रहना है। फिर ये सब ख़त्म किया, ये ड्रेस मैंने लिया था मतलब लंच के बाद पहना था। उसके बाद फिर डिनर के लिए हमें जाना था, पिज़ेरिया करके एक रेस्टोरेंट था वहाँ पे वहाँ पे तो वहाँ पे हम पहुँच गए अपने डिनर के लिए। और वहाँ का भी व्यू बहुत अच्छा था और हमने ऑर्डर किया था कुछ मॉकटेल और जो विवेक ने ऑर्डर किया था ना, वो बहुत टेस्टी था। और मेरे साथ हमेशा ऐसा होता है, जो मैं ऑर्डर करती हूँ ना, ये मैंने ऑर्डर किया था और ये विवेक ने स्टार्टर में, और विवेक का बहुत अच्छा था, बहुत टेस्टी था। पता नहीं मेरे साथ ऐसे क्यों होता है, बट अगर आपके साथ भी ऐसा होता है ना कि आपको दूसरों का खाना ज़्यादा टेस्टी लगता है तो मुझे कमेंट करो। सो, फिर ये डेज़र्ट वगैरह मैंने मंगाया था और पिज़्ज़ा का मैंने वीडियो लेना भूल गई तो सॉरी। बाकी फिर वहाँ से हम निकल के पहुँच गए, एक कुछ क्लब था, नाम मुझे याद नहीं है, वहाँ पे कुछ पार्टी वगैरह थी रात में और बिल्कुल ही बेकार पार्टी थी, कोई डांस नहीं कर रहा था, कोई भी नहीं, तो हमें भी अच्छा नहीं लगा। और वैसे नेक्स्ट डे हमारा निकलना था, हमारा वहाँ से चेकआउट था, तो हम बस निकले, अपना साइकिल उठाया और पहुँच गए अपने रूम। रूम जाने के बाद हमने पैकिंग वैकिंग कंप्लीट की और मैं ये ड्रेस का सूट करना भूल गई थी, तो मैं बस यहाँ के वापस से वो सब कर रही हूँ। फिर रात को हमने पैकिंग वैकिंग की और बस सो गए, क्योंकि सुबह बहुत ही हेक्टिक हमारा फिर से निकलना था, फिर बैंगलोर आना था, तो वो सब के लिए हमने रात में ही पैकिंग कर ली। और ये है डे फाइव मॉर्निंग का, तो ये पैकिंग वैकिंग कर लिया हमने। और ये व्यू, ये मैं बहुत मिस कर रही हूँ, बहुत मिस कर रही हूँ यार। मतलब सुबह उठो और ऐसे दिखता है ना सामने, it's a dream. So वो सब करके फिर हम चेकआउट किया हमने अपने रूम से और हम पहुंच गए ब्रेकफास्ट के लिए। ब्रेकफास्ट में हमने डोसा बनवाया था, हमें बहुत हैवी नहीं खाना था, तो हमने एक एक डोसा खाया वहाँ पे। और वहाँ से निकल निकल के हम जा रहे हैं अपने सी प्लेन के साइड पे, लाइक हमारा ट्रांसफ़र भी सी प्लेन से था, रिटर्न का भी, तो हम बस उसके ही और जा रहे हैं। हमें जाने का बिल्कुल मन नहीं है, मैं तो बहुत बहुत अपसेट बहुत अपसेट हो गई थी मैं यार। और मेरे को ना हेडेक भी हो रहा था, इतनी गर्मी थी ना, मैं बता नहीं सकते हो। तो सब करके फिर यहाँ पे थोड़ा लगेज का प्रॉब्लम हो गया था, तो वो सब हमने थोड़ा बहुत सॉर्ट आउट किया। कुछ कुछ लगेज हमारा ऑलरेडी Maldives एयरपोर्ट पहुँच गया था, कुछ यहाँ रह गया था, तो वो सब ठीक विक करके हमने चले गए यहाँ से निकल Maldives एयरपोर्ट। और वहाँ जाने के बाद जो भी लगेज का प्रॉब्लम था वो हमने सॉर्ट किया। वहाँ पे जो लगेज पहले से पहुँच गए थे वो सब कलेक्ट करके फिर हम अपने सेकंड एयरपोर्ट पे गए, जहाँ से हमारा फ़्लाइट था बैंगलोर के लिए। यहाँ थोड़ा वेट किया और फिर अपना लगेज वगैरह दे दिया इन्हें। ओवर वेट तो हुआ नहीं था क्योंकि वहाँ पे शॉपिंग के लिए कुछ भी नहीं था, लिटरली मैंने कुछ भी शॉपिंग नहीं किया वहाँ से, तो बस कुछ लगेज का तो ओवरवेट हुआ नहीं। फिर वहाँ से हम निकल के पहुँच गए सुबह इमिग्रेशन वगैरह होता है वो सब कराने के लिए। वो सब कराने के बाद अंदर थोड़ा शॉपिंग का था तो हम आ, हम थोड़ा सा एक्सप्लोर कर रहे थे कि क्या है कैसा है। तो वहाँ से फिर मैंने दो लिपस्टिक परचेज़ किया था। वो दोनों लिपस्टिक का मैंने इंस्टा पे आई थिंक डाला भी था। तो ये दो लिपस्टिक मैंने वहाँ से लिया, एक मेरे लिए और एक मेरी बहन के लिए। सो वो सब बिलिंग वगैरह कराया और यहाँ पे भी डॉलर वगैरह एक्सेप्ट कर रहे थे। फिर वहाँ से निकल के फिर हम पहुँच गए बर्गर किंग, क्योंकि पूरे एयरपोर्ट में ना सिर्फ मुझे बर्गर किंग ही दिखा जो थोड़ा खाने के लायक लग रहा था। तो बस वो सब खाया पिया और हम पहुँच गए अपने फ़्लाइट से बैंगलोर। ये है बैंगलोर का व्यू और यहाँ से यहाँ पे आने के बाद मौसम काफ़ी अच्छा था एज़ कंपेयर टू Maldives. तो यहाँ पे आने के बाद हम डायरेक्ट अपना बैग वगैरह कलेक्ट करने के लिए आ गए। बैग वगैरह कलेक्ट किया और डायरेक्ट अपना ओला या ऊबर कुछ तो बुक किया था हमने, तो वो सब बुक वगैरह करके डायरेक्ट अपने घर के साइड निकल गए। क्योंकि बैंगलोर एयरपोर्ट से हमारा लाइक घर एक से डेढ़ घंटा लग जाता है। तो एक तो आप पहले ट्रैवल करके आ रहे हो, वापस से एक डेढ़ घंटे का फिर से ट्रैवल, तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। फिर वो सब करके मैं आई घर, थोड़ा हेयर वगैरह कॉम किया, थोड़ा फेस ठीक किया और फिर से हम जा रहे हैं थोड़ा डिनर करने के लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट रात हो ही गई थी, अराउंड एट एट थर्टी हो गया था घर पहुँचते पहुँचते। तो बस अपना सामान वगैरह खोला, घर आई, लगेज वगैरह ठीक करके अपना फेस वगैरह ठीक करके पहुँच गई अपना डिनर लेने के लिए। डिनर के लिए हमने यहाँ पे पास में एक कैफ़े है, वहाँ गए थे, मूड फॉर फूड करके है, तो वहाँ गए थे। वहाँ का बहुत अच्छा है, मतलब ये सोया चाप हमने लिया था, उसका बहुत टेस्टी है सोया चाप। बट वहाँ पे खा पी के आराम से थोड़ा सा स्कूटी का राइड लिया और बस हम पहुँच गए अपने घर। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.